नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सही जानकारी यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, Life certificate जमा कराने में अब थोड़ा सा बदलाव कर दिया गया, तो देखेंगे जानकारी इस वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और इसी तरह की आने वाली जानकारी एवं अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को जरूर दबाएं। तो शुरू करता हूँ इस वीडियो को। दोस्तों, यहाँ पर जो आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का लेटर देख पा रहे हैं, यह ministry of personnel public grievances and pensions department of pension and pensioners welfare की ओर से जारी किया गया है। दोस्तों, यह एक ऑफिस मेमोरेंडम है और इसका जो सब्जेक्ट है वह दोस्तों Life certificate यानी कि जो जीवन प्रमाण पत्र होता है उसको सबमिट करने के बारे में है। तो दोस्तों, यहाँ पर कुछ एक बदलाव कर दिया गया, लेकिन दोस्तों आपको बताना चाहूँगा यह सिर्फ जो सीनियर सिटीजन है उनके ही मामले में किया गया, जो कि 80 साल से जिनकी उम्र ज़्यादा हो गई है। तो दोस्तों, अब नया एक चेंजेस ये कर दिया गया है कि अब जो भी 80 साल से ज़्यादा उम्र के लोग हैं उन सभी को यह नियम लागू किया गया है कि वह लोग 1 अक्टूबर से ही अपना Life certificate जमा करा सकते हैं। दोस्तों, यह कदम दोस्तों सरकार द्वारा इसलिए लिया गया है कि जो भी सीनियर सिटीजन 80 साल एंड एबव वाले हैं उनको बैंकों में खड़े होने में बहुत सारी परेशानी होती थी, इसलिए यह कदम उठाया गया है। दोस्तों, मैं इसको और भी अधिक अच्छा और प्रभावशाली मानता यदि 60 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों को यह सुविधा प्रदान की जाती। वैसे सरकार का जो भी फैसला था अच्छा ही है, मैं तो यही कहूँगा एक शुरुआत हुई है और आगे यदि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा चाहेंगे और कमेंट करके बताएंगे तो हम भी इस बारे में एक वीडियो बनाएंगे कि यह जो उम्र है उसे 60 साल कर दिया जाए। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी अपडेट आप लोगों को बहुत ही पसंद आई होगी और अच्छी लगी होगी। तो कृपया अपनी सभी दोस्तों के साथ इसे अवश्य शेयर करें। और दोस्तों, यदि आप लोगों को इस तरह के वीडियो अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे घंटी के निशान जो बने उसे ज़रूर दबा लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे। मिलूंगा एक नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।